गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसा रहा आप सबका मदर डे? आप लोगों के लिए प्राचार्य महोदय ने ड्राइंग कंपटीशन रखा था। जिन बच्चों ने उसमें भाग लिया वो सभी बधाई के पात्र हैं, क्योंकि जो बच्चे आगे बढ़ने की हिम्मत रखते हैं वो ही ज़िंदगी में सफलता प्राप्त करते हैं। आज मैं आपको बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करा रही हूँ, या आपके बोर्ड के पेपर में दस नंबर के आते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, चित्रकला किस श्रेणी में आता है? श्रव्य, दृश्य, दृश्य श्रव्य या इनमें से कोई नहीं। बच्चों, श्रव्य कहते हैं सुनने को और दृश्य कहते हैं देखने को। दृश्य श्रव्य सुनना और देखना, ऑप्शन चौथा है आपका, इनमें से कोई नहीं। सरल रेखा किसे कहते हैं? हाथ से खींची जाने वाली रेखा, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, आकृति बनाने वाली रेखा या चित्र तैयार करने वाली रेखा। आपको मालूम है कि ये सब काम रेखा के बिना हो ही नहीं सकता, चाहे हम चित्र बनाएं चाहे आकृति बनाएं। लेकिन हमारा क्वेश्चन क्या है कि सरल रेखा किसे कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? सभी ने बचपन से कई बार इंद्रधनुष देखा होगा। ऑप्शन है पाँच, आठ, सात या तीन। क्वेश्चन नंबर चार, जल रंग का चित्र बनाने के लिए कौन सा कागज़ उपयुक्त रहता है? आपको पता है हर कागज़ पर अलग तरह के रंगों का प्रयोग होता है। जैसे पेस्टल पेपर पर हम पेस्टल के सूखे रंग से बनाते हैं, वॉट्समैन पेपर पर हम जल रंग से बनाते हैं, चाहे हम लैंडस्केप बनाएं चाहे हम नेचर पेंटिंग बनाएं। कार्टेज पेपर पर हम पोस्टर कलर से बनाते हैं, आलेखन इत्यादि, और कैनवास पर हम ऑयल कलर से बनाते हैं, जिसका माध्यम टर्पेंटाइन और लिनसीड ऑयल होता है। क्वेश्चन नंबर पाँच, कौन से नंबर की पेंसिल गहरी चलती है? बी, एच बी, एच या टू एच। एच बी माने ब्लैक, एच बी माने हार्ड ब्लैक, एच माने हार्ड, टू बी माने टू, इसका ग्रेड है और ये हार्ड। कौन से नंबर की पेंसिल से शेड करते हैं? H B, two B, H या सिक्स बी। आज आप इनके उत्तर खुद लिखेंगे, कल मैं आपको सही उत्तर की जानकारी अपनी क्लास में दूंगी। बच्चों, आपको आयुष कवच करके एक ऐप और डाउनलोड करना है, जिसमें आपको कोरोना वायरस से बचने के लिए आयुर्वेदिक दवाओं और योग के माध्यम से किस तरह आप कोरोना वायरस से बच सकते हो, ये जानकारी प्राप्त होगी।